namaskar dosto swagat hai aapka hamare is YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपको snapchat पर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, your password must be at least eight characters. तो गाइस अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है, जैसे ही आप अपने snapchat का password रीसेट करते हैं, उसके बाद उसके बाद वहाँ पे अपना नया password देते हैं, न्यू password देते हैं एंड कंफर्म password देते हैं, उसके बाद यहाँ पे हमें ये प्रॉब्लम शो करता है और password must be at least eight characters. तो गाइस इसका क्या मतलब है? तो गाइस इसका मतलब है कि जो हमें snapchat बोल रहा है कि आप जो है अपना password एट करेक्टर्स तक तो रखें या एक एट करेक्टर्स से ज़्यादा रखें। मतलब आप जो भी password रख रहे हैं उसमें एट वर्ड होने चाहिए, मतलब एट वर्ड तो कम से कम एट वर्ड होने चाहिए। अगर आपका password जो है एट वर्ड से कम का होगा तो ये सपोर्ट नहीं करता है snapchat, क्योंकि ये बहुत ही ईजी password हो सकता है और इसे कोई प-, पता लगा सकता है। तो गाइस आपको ऐसा password नहीं रखना है, आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग password रखना है। मतलब, मतलब स्ट्रॉन्ग मतलब हम अगर कहें तो यहाँ पे आपको एक ऐसा password रखना है जो कि एट वर्ड का हो, एट वर्ड से छोटा ना हो। तो गाइस आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेट password यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे कैसा कैसा आप password बना सकते हैं। इसमें आप सिंबल्स भी यूज़ कर सकते हैं, नंबर भी यूज़ कर सकते हैं और लेटर्स भी यूज़ कर सकते हैं। इन्हें को आपको मिक्स करके यहाँ पे आप अच्छा password बना सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको एट करेक्टर्स चुन लेना है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मेरे जो password है इसमें एट वर्ड नहीं है, इसके इस वजह से ये जो password है बता रहा है कि ये password सपोर्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पे हम एट वर्ड से ज़्यादा का password डालते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरा password डाल देते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा बड़ा डाला करो, छोटा मत डाला करो। ये एट करेक्टर्स मतलब एट वर्ड से छोटा था password, इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो गाइस यहाँ पे हम सेकंड में भी डाल देंगे। उसके बाद देख सकते हैं ओके, यहाँ पे हमारी जो प्रॉब्लम है वो हट चुकी है और यहाँ पे ओके लिखा आ चुका है। तो है यहाँ पे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। तो गाइस उसके बाद यहाँ पे हम लॉगिन कर लेंगे उसी password से, तो हमारा जो password है वो चेंज हो चुका है। तो गाइस ऐसे आप अपने snapchat की उस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। तो I hope आपकी वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो अगर आपने शेयर नहीं किया तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।